ढाबे वाले ब्रेड पकौड़े तो हम सभी को पसंद होते हैं, तो क्यों ना ढाबे के स्टाइल में यही ब्रेड पकौड़े घर पर बनाए जाएं। हेलो दोस्तों, मैं ममता और आपका स्वागत है Mamta Kitchen Hindi में। तो देर किस बात की, चलिए शुरू करते हैं। यहाँ पर 3 से 4 उबले हुए आलू लेना है और आलू को मैश करना है। ये हमारी आलू थोड़ा सा मैश हो गई। अब इसमें डालेंगे मसाले। इसमें हमने लाल मिर्ची पाउडर डाला और इसमें डाल देंगे थोड़ा सा धनिया पाउडर। ये हमने थोड़ा सा धनिया पाउडर डाल दिया। अब इसमें डालेंगे अदरक लहसुन का पेस्ट और इसमें बारीक कटा हुआ हरा मिर्च डाल देंगे, थोड़ा सा बारीक कटा हुआ हरा धनिया डाल देंगे और इसमें डाल देंगे स्वादानुसार नमक। ये हमने स्वादानुसार इसमें नमक डाल दिया। अब आलू को सही से मैश कर लेंगे। आलू को मसल मसल के मैश करना है। ये हमारे ब्रेड पकौड़े की स्टफिंग तैयार हो गई। अब हम लेंगे बेसन, इसमें डालेंगे हल्दी, नमक और मिर्च और इसको सही से इसका बैटर बना लेंगे ताकि इसमें। और यहाँ पर अब रखेंगे गैस पर कढ़ाई और इसमें डालेंगे तेल। जब तक तेल हमारा गर्म होगा तब तक हम अपना ब्रेड तैयार कर लेंगे। यहाँ पर हमने वाइट वाली ब्रेड लिया है, आप चाहें तो ब्राउन वाली ब्रेड भी ले सकते हैं। यहाँ पर हमने हरा धनिया और पुदीने का चटनी बना रखा है और इसको हमने ब्रेड में लगा दिया है। अब इसमें डालेंगे स्टफिंग जो हमने तैयार करके रखा है। ये अब ब्रेड में हम अपने आलू की स्टफिंग लगाते हैं और दूसरे वाले ब्रेड में भी चटनी लगा देंगे। ये देखिए हमने चटनी लगा दिया इसमें।
और अब इसके ऊपर से रख देंगे इसको और इसको चाकू से काट देंगे। ये हमने ट्रायंगल काटा है, आप चाहें तो जिस आकार में बना सकते हैं। ये देखिए, अब इसमें हम बेसन लगा लेंगे, जो हमने बेसन का बैटर तैयार किया है। और हमारा तेल गरम हो चुका है। अब इसमें डाल देंगे ब्रेड पकौड़े। हमारी कढ़ाई छोटी है इसलिए हमने 2 ही डाला। आपके कढ़ाई में जितना आ सके उतना आप डाल सकते हैं, 3 से 4। ये हमने पलट दिया। इसको तब तक तलेंगे जब तक ये गोल्डन ब्राउन ना हो जाए। ये देखिए, हमारा ब्रेड पकौड़ा कलर चेंज होने लगा है। अब मैं आपको थोड़ा पास से दिखा देती हूँ। ये देखिए, हमारे ब्रेड पकौड़े का कलर चेंज हो रहा है। ये देखिए, हमारे सभी ब्रेड पकौड़े तैयार हो गए हैं। अब इसको हम हरी धनिया की चटनी के साथ या मीठी चटनी के साथ, आपके पास जो भी चटनी हो उसके साथ आप खा सकते हैं। अगर आपको हमारी रेसिपी अच्छी लगे तो हमारे वीडियो को शेयर और comment करना ना भूलें। अगर आपको इसी तरह की और वीडियो चाहिए तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।